गुड मार्नी फ्रेंड दिस इस स्टेडियू पॉइंट क्लासेज दोस्तों आप लोग पढ़ रहे हैं उत्रागेंट करने भी निए आज यह पुस्तक जो है फ्रेंड डॉक्टर यहां कटोच की द्वारा लिखी गी साथ ही हमने आज से हमने इन वीडियो में अपने स्टेड साथ के बारे में अब लोग जानते हैं दोस्तों महाराजा किर्दी साहा का जो अवदी है अठारों से वियानवे सब्सक्राइब इसी लिए किर्दी साहा के व्यस्कोंने तक राजमातर गुलीरिया उनकी सरक्षिका रही थी तो देखें दोस्तों किस तरह से गड़वाल रा रहा है चाहेंगो कर्णावती हो जिया करनिक दी हो गुलीरिया हो टिकुशे रानिये हैं हमने बहुत सारी सरक्षिकाओं के नाम पढ़ लिया हैं दोस्तों और इनके चाचा बिक्रम सहा को इनका सरक्षिक निप्ति किया गया था अठारा सो भीहनवे में केर्दी सहा को मसाला का निखमार करवाया था किर्दे सहा का विवान नेपाल के प्रधान मंतरी राड़ा जंग बहादूर के पौत्रे से हुआ था किर्दे सहा प्रताब हाई स्थापना की थी मूल रूप से प्रताब हाई स्थापना 1883 ने प्रताब सहा के द्वारा की गई थी जो अंग् गिस प्रताप साहा के सब्साइन जिसकी एस्ताफना स्वेम जिस विदह लेखें इसकार प्रताप साहा ने 1883 सुटि लूरिए प्रताप साहा की पूत्र किरती साहा जिन को पड़ लूड़ रहे हैं इन्हों बाद में उसी अग्रीजीप धियाने का नाम बदलकर के प Eck suicide challenge भी समॉल है धाना ऐसकोट दोस्तों ही वेट सुस्कुित पार साला की स्थापना ook 109 मी की इसके साथ कॱ्क हाथ किर्थी स्हार नी अनय्काइत आनले के स्थापना की थे किन्तू जो मेहत्वकूर है Yoga State स्थाप कार साला आप प्रता ही इसकोर ही है राजा कृती साहफ ने अनिक सामाजी सुधार के कारी किये थे जैसे कुरूतर पूर्वा जोटा मारने और बीडवारता को बंद करने का आदिश दिया था किर्थिसाह ने निर्धनों को कन्यदान में आर्थिक साहिता दी थी किसानों की सुविधा के लिए 2,00,000 रुप्यों से बैंक और के स्थाफ ना की थी दोस्तों इंगे तक यह अब तक यह कैसे के प्रिक्षाव में नहीं पूछा यह है राजधानी इस्ति टीरी प्रेंटिंग प्रेस से पाक्षिक पत्र रियासत टीरी गडवार दर्वार गजट प्रकासिद हो वाता हूं हो सकता दोस्तों आपको गडवार गजट नाम का एक अकवार प्रकासिद किया था जो इक पाक्षिक था राजधानी टीरी में घंटा गर कर निर्मानकारिया हूँआ था तो दोस्तों इसके पीछे चोटी सी ये कहानी है कि कहा जाता है कि बृतिन के महारानी ने किरति साह से प्रसंद होकर के टेरिय में घंटा अधर कर निर्माण करवाय था उसकी धरी जो थी वो बृतिन के महारानी के दुआरा बिंट की गई थी किर्दि साह के समय में ही नई राजबहन का निर्मान कारी प्रावर मुरुआ था दोस्तों आपको याद होगा कि हमने जब सुदर्शन साह पढ़ा था तो नहां पे आपको बताया गया था कि कैसे 1848 में सुदर्शन साह ने पुराना दर्वार का निर्मान करवाया था तो अब आपको यह याद रखना है कि जो नए दर्वार या नए राजबहन है उसका निर्मान करवाया के समय में हुआ था किर्दि साह ने अपने नाम से नई नगर की इस्थाफना की थी आप लोगों को याद होगा दोस्तों कि इन से ठीक पहले इनकी जो पिता थे कोरें परताब सहा ने भी परताब नगर की इस्थाफना अीटींटीसेवन में की थी तो दोस्तों परताब सहा से किर्ति सहा किर्दि सहा की और अपने नाम से नगरों की स्थापना की थी किर्ति सहा नहीं यमुना नदीव पर हीविट ब्रीश कर निर्माड करवाया था जो महतुपूर है दोस्तों आप लोग जानते हैं कि यह कैसे सी का कोई भरोजा नहीं है यह कहां से किस्वरगार का प्रस्न दे दे तो हमें अधिक सा नहीं सर्वधर्म संभीलन का अयुजिन किया था महतुपूर्ण को इस पंती के उपर में अंतुम एक वाफिट से शुर्चा करूंप फिला लागे बड़ते हैं अठारा सो अठाड़ावी में बेटी सरकार ने इनिक कंपेनियन और इंडिये के उपादी से संभानित किया थ दोस्तों 1901 में किर्थि सहा को नाइट कमांडर की उपादी से सम्भानित किया था किर्थि सहा के समय में टीरी में पहली बार भी लिकी सुविधा से जनताओं का अवगत कराए गया है दोस्तों आप लोग जानते हैं कि कि जो टाइमिंग है अभी आपको पता है कि ये कब से लेकर कब तक थे तो इनका जो लास्ट डूरेशन है वो था आपका 1913 था और आप लोग जाते हैं कि मसूरी में जो ग्लो के जल्ब बिद्धुत पर यूजना है उस पर बिद्धुत अत्पादन का कारिया इन्हें के समय में सुरू हुआ था किर्थि सहा ने नगरपालिका क की स्थाफना की थी है किल्थो राज जी की सबसे प्राचीन नगरपाली का मसूरी नगरपाली का है दोस्तों इसको याद रखेगा उत्तरकासी में किर्थि सहा ने कुछ्ट आस्रम की स्थाफना की थी किर्थि सहा ने टीरी में वैसाला का निद्मान करवाया था दोस्तों यहां पर दिदिसों से नक्षत्रों का धिन करने के लिए टैलिस्कोप मनवाए थे जो बहत्वकूर है अभी तक यू कैसे से प्रशने नहीं पूशा गिया है संभवता हो सकता है कि आने वाले से में यहां से यह प्रशने पूशा जाए किर्थिसाह ने टाप्डेटर का भी अ टिहरी डैम जिस अस्थान पर आज बना है वहां पर इन्होंने गंगा समाधी लेली थी आज टिहरी डैम का जो जलासे है यह दिजर वायर है वहार रामतिर्थिसागर के नम से जाना जाता है यह महत्वल पॉइट अग्यूस्तों तो रामतिर्थि जो है प्रशने यह क्यों वहिसे असी मना सकता है कि सवामिय रामतिर्थि किसके समय में तहिरी में आ तो यहां किर्थिसागर कि यहां के सब्लगंदी ड़िति ऋन्हों आपने वज्जीर हरी कैशनर रतूडी को गड़वाल के इत्यास लखने के लिए प्रवित किया था मैठ्वन पॉक्वाइट है दोस्तहूं हरी किशनर रतूडी ने गड़वाल का इत्यास तप था गड़वाल की परंपरा पराधारी तो नरिंद्र हिंदू लोग लिखा था अब यहां पे आपको मेरी एक बात के दिहान देना है दोस्तों कि गड़वाल का इध्यास किसके पुष्टक है यह प्रस्ण युकैसे सी पूचर पूचा है लेकिन अभी तक युकैसे सी ने नरेंद्र हिंदु लोग नहीं पूचा है तो हो सकता है कि आगाम लोग शुक्ष्टी साहा की गुरों की प्रसंसा करते हैं कहा था कि भारते नरीशों को गड़ नरीश को अपना आदरस बनाने की बात कहीं थी जो मैंत पूइट है दोस्तों बेटे सरकार ने 1903 में दिली दरवार में 1903 की उबादी से मिरुसीद किया था अब आपको एक बा अधर गटी तो इथी वह था बंगाल का बिखायजन देखे दोस्तों ब्रिटिस काल में चार दिली दरवार का आयूजन हुआ था परतम दिली दरवार का आयूजन 1870 में लॉड लटन की समय में हुआ था जिसमें महरानी बिक्टिरियों को किसे ए हिंदी की उपादी दी थी दोस्तों आधनी के थियास कि इस पहलों में आपको ले जाने का एक ही उदिसी है कि आके सभी कॉंसेप्ट्च्वल और फैक्च्वल जो चीजे हैं वो क्लिर हो सके तो इते दिली धरवार 1911 में लार्ड हर्डिंग द्वारा जॉड पंचम और महरानी मेरी की आगमन पर ह हुआ था जिसमें बंगाल विभाजन को तरद कर दिया गया था चौथा दिली धरवार का आगने सो इकेस में लार्ड नीके समय में प्रिंस्वेल्स के आगमन पर हुआ था तो दोस्तों ये जो धिली धरवार फे जो भरत में किया जाता था इसमें कुछ नहीं होता था बस अपने सक्टी प्रिक्शन करते थे या सक्टी का प्रदेशन करते थे 1903 में किर्थी सहा को राज्य कॉंसिल का सरकारी सदेश से बनाये किया था दूस्तों लाड कैम गयल के गथन है कि कृति सा सदुर्श राजा में भारत में किसी नहीं देखा भक्तिदरसन ने किर्शति शहा को राजर रशी के नाम से संब्वदित किया था भक्त दरशन के दिसा के चरित्रुमता और इनके अध्यात्वित से अठिटिक प्रभावित थे अब दोस्तों यहां से यह प्रशन बन सकता है कि भक्त दर्शने के से राज़स्री सी के नाम से सम्मोदित किया था तो वो थे महराजा किर्थी सहा 25 अपरल 1913 को किर्थी सहा की मृत्य हो गई थे किर्थी सहा ने सम्मराट अगवर की भाती गड़ राजिन में धर्मावलियों की अपने अपनी धर्म की मिमानसा करने ही तो एक सभाव लाई थे किर्थी सहा को गड़वाल का अगवर भी कहा जाता है दोस्तों क्यों किर्टे सहागी तुलना अकवर से की गई है इसका एक महत्वकुन पर तक यह है दोस्तों क्या आप लोग जानते हैं कि कैसे 1580 में अकवर ने एक धर्म के स्थाफना की थी जिसका नाम तर्दीन ए इलहाई और अकवर ने अपने राजिये में इबादत खाने के स्थाफना की थी जिसमें सभी धर्म के अनियायों को प्रवेश वर्जीत थी था प्रवेश अलाव था वो पूस्ते थे और अपने धर्म के उपर वो चर्चाएं कर सकते थे जिसमें अकपर स्वयम भाग लेता था ठीक इसे प्रकार की गतिवी जीवी किरती सहा के समय में हुई थी संभवता इसे खारण इन्हें किरती सहा को गड़वार काकवर भी कहा जाता है